कि आप लोग की प्रिपरेशन वर्क काफ़ी चल रही होगी। तो इस वीडियो में S S C M T S two thousand twenty four में जितने भी टॉपिक्स आएंगे उनमें किस टॉपिक का कितना वेटेज होता है इसके बारे में बात करेंगे। और ये सारा का सारा डाटा मैंने टू थाउजेंड ट्वेंटी टू और साथ ही साथ जो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में एग्जाम हुए थे उसमें ईजी शिफ्ट, मॉडरेट शिफ्ट और जो हार्ड शिफ्ट होते हैं सबको कंपाइल करके बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैथ्स है इसके बारे में, इंग्लिश में कौन कौन से टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट है, कौन किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं, मॉडरेट शिफ्ट में, हार्ड शिफ्ट में, सबके बारे में बात कर लेंगे। और देखो कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं जिनसे क्वेश्चन आते ही हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। G K G S current affair में बात कर लेंगे किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आते हैं। और साथ ही साथ जो जीके जीएस और स्टैटिक्स है ना, करंट अफेयर, इनमें कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो फिक्स है कि आते हैं, ठीक है। क्योंकि जो Ssc mts का एग्जाम है वो आपको मैंने बता दिया कि जो जीके जीएस है यही डिसाइड करेगा और साथ ही साथ जो इंग्लिश है वो डिसाइड करेगा आपका सिलेक्शन को, ठीक है। जीके जीएस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंग्लिश तो लगभग सभी करके आते हैं, फुल ऑफ मतलब twenty five out of twenty five करके आते हैं। तो यहाँ पे हर एक टॉपिक को मैंने लिख रखा है जो कि हर एक शिफ्ट में कॉमन रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनते ही हैं, इसके बारे में बात कर लेंगे। और साथ ही साथ अगर आपको बुक्स वगैरह के बारे में नहीं पता है तो बुक्स भी बता देंगे, टीचर भी बता देंगे, जॉब प्रोफाइल भी बता देंगे और बहुत सारी चीज़ें हम बता देंगे। लेकिन ये बात की चीज़ें हैं, मतलब अगर ये सब चीज़ें आपको पता है तो इसको आप स्किप कर दीजिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं मैथमेटिक्स से। तो अगर आपका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा नहीं है तो इन टॉपिक्स को पढ़ के जिसका वेटेज ज़्यादा है आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो ये सारा का सारा मैंने टॉपिक लिख रखा है और ये ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का डाटा है, ठीक है। ये इजी शिफ्ट, मॉडरेट शिफ्ट और हार्ड शिफ्ट। तो इसमें आप देख सकते हो कि किस टॉपिक का वेटेज सबसे ज़्यादा है और ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं जिसमें एवरेज, परसेंटेज और रेशियो तीनों जो चैप्टर्स हैं इन तीनों चैप्टर्स को ऐड करके एक क्वेश्चन बनाता है, ठीक है। तो लगभग तीन क्वेश्चन ऐसे आए थे एक ही शिफ्ट में जिनमें एवरेज, परसेंटेज और रेशियो जो है ना वो मिक्स करके आए थे। तो ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एवरेज, परसेंटेज और रेशियो, इन टॉपिक्स को आप अच्छे से पढ़ लेना। साथ ही साथ टाइम एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आते हैं और यहाँ पे आप देख रहे हो टाइम एंड वर्क वाले भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। और डिस्काउंट से क्वेश्चन तो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में बहुत ही कम आए थे, इस वजह से मैंने इसकी को जीरो ले रखा है। मेंसुरेशन एलसीएम के भी क्वेश्चन मतलब उतने ज़्यादा नहीं आते हैं, लेकिन यहाँ आप देख रहे हो कौन से टॉपिक ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का डाटा है, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का डाटा है। और इन सारी जितने आपको पीडीएफ्स मैं दिखा रहा हूँ, मतलब ये एक्सेल सीट दिखा रहा हूँ, इसका आपको एक्सेल सीट और साथ ही साथ पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा जो स्कोर था टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में मैंने लास्ट एग्जाम दिया था Ssc mts का नाइन्टी टू था, जो कि आपको ऊपर दिख रहा होगा। मेरा सिलेक्शन फाइनल हो गया था, लेकिन उसका जो आ, वो ज्वाइनिंग आते आते ना मेरा एनटीपीसी भी हो गया था, तो मैंने एनटीपीसी ज्वाइन किया था। आ, अब बात कर लेते हैं इंग्लिश की। तो देखो इंग्लिश जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आप कोशिश करना कि ट्वेंटी फाइव आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव लेके ही आना। और यहाँ पे मैंने रीजनिंग इसलिए नहीं रखा है क्योंकि रीजनिंग यार देखो सबको लगभग लगभग तैयारी होता है, उसमें आप सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करते जाना, क्योंकि उसमें एक कट ऑफ ही क्लियर करना है तो बहुत ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंस नहीं दे सकते आप उसको। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि रीजनिंग आप अपनी तरफ से तैयार कर लेना, उसको मैंने नहीं लिया है, यहाँ पे कंसिडर नहीं किया है ना। वो Ssc MTS topic wise weightage English, तो यहाँ पे देख लो आप जो ग्रामेटिकल एरर्स होते हैं ना, देते हैं ना कि इस ये जो लाइन लिखा हुआ इसमें एरर पहचानो कौन सा एरर है, ए बी सी डी, तो उनमें जो देख लो कि ये है मॉडरेट शिफ्ट में लगभग पाँच क्वेश्चन आए थे, हार्ड शिफ्ट में लगभग दो क्वेश्चन आए थे, ये ऑल एवरेज है। उसके बाद सब्सटीट्यूट वाले जो क्वेश्चन होते हैं, सब्सटीट्यूट निकालो, वो भी तो लगभग ग्रामेटिकल एरर्स ही होते हैं इस एक तरीके से, वो लगभग दो आए थे और हार्ड वाले शिफ्ट में छः आए थे। तो ये आप देख लो। और idiom phrase, synonyms, antonyms, one word substitution है, ये स्पेलिंग एरर्स है और टेंस है, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ होता है, इन, इनके हिसाब से आप प्रिपरेशन कर सकते हो जिसका जितना इंपॉर्टेंस है। उसके बाद एक चीज़ और ध्यान रखना कि जो इंग्लिश है इसमें आपका एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं आता है, बहुत सारी चीज़ें नहीं आती हैं, उनको आपको तैयार नहीं करना है। लेकिन कौन कौन सी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है आपको तैयार करनी है वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। इनको आपको सबसे पहले तैयार करना है। ग्रामर तो देखो आपको सब कुछ तैयार करना होता है, लेकिन कुछ ऐसे पार्ट है जिनको आप तैयार करके 25 में से लगभग आप 20-22 नंबर तो आराम से लेके आ सकते हो इन टॉपिक्स को तैयार करके, ठीक है। बाकी जो तीन से चार आपके जो क्वेश्चन एक्स्ट्रा करने होंगे जो कि मैं बता रहा हूँ, उनको करने के लिए आपको पूरा का पूरा ग्रामर पढ़ना होगा और एक्स्ट्रा पढ़ना होगा, लेकिन इनको करके आप बाईस क्वेश्चन के आसपास तैयार कर सकते हो। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जिसको आप ब्लैक बुक से कर सकते हो या फिर एमबी पब्लिकेशन से भी कर सकते हो। स्पेलिंग जो एरर है इससे भी क्वेश्चन फिक्स आते हैं भाई, दो क्वेश्चन के आसपास फिक्स आते हैं। यहाँ पे आप देख लो स्पेलिंग जो एरर है वो तीन तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, हर एक शिफ्ट में, तो दो क्वेश्चन के आसपास फिक्स आते हैं। तो स्पेलिंग एरर भी आपको करना इंपॉर्टेंट है, वो आप एमबी से या फिर ब्लैक बुक से कर सकते हो। फिलर्स वाले क्वेश्चन, यार भाई फिलर्स तो मत पूछो, छः छः क्वेश्चन, पाँच पाँच क्वेश्चन, पाँच पाँच क्वेश्चन आते हैं, कंप्रिहेंशन के ही लास्ट में पाँच क्वेश्चन आते हैं और बीच में भी एक दो कभी कभी डाल देते हैं। तो फिलर्स वाले भी इंपॉर्टेंट है, इसके लिए आपको ग्रामर वोकैब सब कुछ अच्छा रहना चाहिए। तो फिलर्स की प्रैक्टिस अच्छे से करना और अभी से करना, ठीक है, डेली पाँच दस के आसपास क्वेश्चन करते जाना। आइटम फ्रेज की बात करो तो ये भी आप ब्लैक बुक और नीतू मैम की बुक या फिर एमबी से पढ़ सकते हो। नीतू मैम की भी बुक काफ़ी अच्छी है आइटम फ्रेज के लिए। क्वेश्चन टैग वाले भी क्वेश्चंस आते हैं तो इनको भी नीतू मैम से के बुक से कर लेना, टेंस कर लेना। सब्जेक्ट वर्क एग्रीमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको कर लोगे तो मतलब यार आपका फिफ्टी परसेंट ग्रामर ऐसे ही तैयार हो गया। आर्टिकल के क्वेश्चन कर लेना और वोकैब लगभग तीन हज़ार याद कर लेना। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनको अगर आप कर लोगे तो ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन आप बना लोगे, ये मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। बाकी यहाँ पे मैंने बुक का नाम लिख रखा है, इन बुक से आप पढ़ सकते हो। उसके बाद आप प्रैक्टिस करना हो तो प्रैक्टिस करने के लिए पिनेकल, एमबी या फिर नीतू मैम की प्रैक्टिस वाली बुक आती है उससे कर सकते हो, या फिर ब्लैक बुक से आप वोकैब वगैरह की प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर कोई भी अगर आपके पास बुक पड़ी हुई है पी वाई क्यू की जो कि लेटेस्ट ये टी सी एस वाली है तो उससे आप कर सकते हो। नाउ हम बात कर लेते हैं जी के जी एस और करंट अफेयर की। तो यहाँ पे देख लो यार इतना सारा टॉपिक्स लिख रखा है, इसको तो मैं बता नहीं पाऊंगा, लेकिन ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने स्टैटिक वाले पोर्शन को एक साथ कर दिया है और स्टैटिक से देख लेना कि इतने क्वेश्चन आते हैं। और योजना और स्टैटिक और करंट, यानी कि जो योजना होती है ना, जैसे कि प्रधानमंत्री की कोई योजना होती है, इंडियन गवर्नमेंट की योजना होती है, तो जो स्टैटिक हो जाती है, स्टैटिक का मतलब कि जो काफ़ी पहले योजना बनी थी टू थाउजेंड ट्वेंटी में, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में, करंट वाले और 2000 से पहले वाले, वो स्टैटिक में आ गया। लेकिन जो अभी अभी नई नई योजना बनी है वो जैसे ये प्रधानमंत्री जब नियुक्त हुए थे टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर्टीन में, आ, आ, दो हज़ार चौदह में, उसके बाद जो थी वो सब लगभग करंट में ही मान सकते हो, तो वो सारे के सारे करंट वाले हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है योजना, ठीक है, तो इसको अच्छे से तैयार करना। स्टैटिक वाला पोर्शन यहाँ पे मैंने एक साथ कर दिया है और मिसलेनियस करंट अफेयर इसको मैंने लिख रखा है, और करंट अफेयर जो स्पोर्ट वाले होते हैं, अवार्ड वाले होते हैं, वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है।
बुक ऑथर्स बायोग्राफी वगैरह से भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं। यहाँ पे मैंने जनसंख्या यानी पॉपुलेशन से क्वेश्चन लिख रखा है। देखो मैं यहाँ पे एक बार आपको समझा दूंगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा, अच्छा इसका मतलब ये है, ठीक है। उसके बाद आप जब आप पीडीएफ देखोगे तो आपको ढंग से समझ में आएगा। जनसंख्या में उस टाइप के क्वेश्चन आते हैं जैसे कि स्टेट वाइज जनसंख्या पूछ लेता है, किसका जनसंख्या मतलब लिंगानुपात किस स्टेट का सबसे कम है, किसका ज़्यादा है, S C S T O B C कहाँ पे सबसे ज़्यादा है या फिर किस स्टेट में कम है, या फिर जनगणना लास्ट हुई थी उसके अकॉर्डिंग कोई चीज़ें पूछ सकती हैं, ये सारी चीज़ें पूछती हैं, ठीक है। वर्ल्ड जियोग्राफी के बारे में पूछता है तो वर्ल्ड जियोग्राफी में किसी जो हमारे आसपास के जो पड़ोसी देश है ना उनके बारे में ज़्यादा पूछता है, जैसे चाइना वगैरह के बारे में, भूटान वगैरह के बारे में, तो इनके बारे में थोड़ा भी आप अच्छे से पढ़ लेना, उनके नृत्य वगैरह और बाकी करेंसी वगैरह और इनका जो राष्ट्रगान वगैरह, इन सब के बारे में थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेना, और वहाँ पर कौन से नदियाँ वदियाँ के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ सकते हो। जियोग्राफी इंडिया जो है इसके बारे में अच्छे से पढ़ लेना। इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री, यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें लिख रखी है, ठीक है, लेकिन इसको मैंने अच्छे से एलोबरेट किया क्योंकि जीके जीएस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो अब देखो जीके जीएस में मैंने एलोबरेट कैसे किया है, तो यहाँ पे देखो जितने भी टॉपिक्स आते हैं स्टैटिक्स में, मान लो ठीक है मैंने बोल दिया भाई स्टैटिक्स तैयार करो, बहुत सारे लोग हैं जो बता देते हैं भाई स्टैटिक्स तैयार करो, लेकिन स्टैटिक्स में तैयार क्या करो, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है मैं खुद एक स्टूडेंट मतलब एस्पिरेंट रहा हूँ और अभी भी मतलब पढ़ाई वढ़ाई करता ही हूँ, तो मुझे पता है यार कि भाई किसी को अगर बोल दो ना पॉलिटी पढ़ लो, तो क्या पॉलिटी में पढ़ो, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या छोड़ूँ, क्या पढ़ूँ, तो वो चीज़ मैंने यहाँ पूरा का पूरा लिख रखा है, ठीक है। कि पॉलिटी देखो जहाँ जो चीज़ मैंने ऑल लिख रखा है ना, इसका मतलब है कि आपको पूरा तो पढ़ना ही है, लेकिन इसका पार्ट भी मैंने डिवाइड कर रखा है। जैसे कि यहाँ पे अधिवेशन लिख रखा है, अधिवेशन तो आपको मॉडर्न हिस्ट्री में हो गया, और इसी तरीके से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जैसे उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ पचास तक जितने भी इंसिडेंट हुए थे, जैसे भगत सिंह से रिलेटेड या फिर गांधी जी से रिलेटेड, जवाहरलाल नेहरू से रिलेटेड या फिर कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, वो सारा का सारा जो इंसिडेंट है ना, वो सारा का सारा चीज़ आपको याद करना है। तो इस तरीके से मैंने पूरा का पूरा बना रखा है और यार काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा इन सारी चीज़ों को बनाने में। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में, मतलब जितनी भी चीज़ें हैं ना, हर चीज़ के बारे में आप पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो किंगडम्स होते हैं, जैसे जो मिडिवल हिस्ट्री में किंगडम्स थे ना, कि इस राजा ने ये चीज़ किया था, फिर इस इस सिक्के को इस राजा ने जारी किया था, फिर या फिर आप कह सकते हो इस कर को इस राजा ने लगाया था, इस टाइप की चीज़ें भी आपको पढ़नी पड़ेंगी। या फिर स्टेट वाइज पढ़ लो कि जो पुराने टाइम में सोलह जनपद थे ना, महाजनपद थे, उन महाजनपद में जो राजा था, वो जो राजा था उसने क्या क्या किया था, फिर इस तरीके से चीज़ें आप क्या याद कर सकते हो, या फिर उसका पुराना नाम क्या था उस जो महाजनपद था उनका, तो इस तरीके से आप हर चीज़ को याद कर सकते हैं। यहाँ मैंने हर चीज़ें दे रखी है, ठीक है। बाकी कोई कन्फ्यूजन भी हो तो आप कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हो। और इससे बाहर कुछ नहीं आता, ये लगभग आपके पच्चीस में से इन टॉपिक्स को तैयार कर लोगे तो पच्चीस में से लगभग लगभग यार पंद्रह से सोलह क्वेश्चन तो आपके आराम से हो जाएंगे इस टॉपिक से, और एक्स्ट्रा तो आपको पढ़ना ही है। उसके बाद अगर आप बुक्स वगैरह की बात कर लोगे तो अगर आपको बुक्स वगैरह पता है तो आप वीडियो को यहीं स्किप कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे बुक्स और टीचर्स बता दूँ, मैथ्स के लिए इन सारे टीचर्स को आप फॉलो कर सकते हो, किसी भी एक को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। और इनमें से बहुत लोग की बुक भी आती है, जैसे राकेश यादव सर की बुक आती है, तो आप सिर्फ राकेश यादव सर की बुक लगा के और प्रीवियस ईयर का जो एम टी एस हुआ है या फिर सी जी एल का प्री हुआ है, उनको ही सिर्फ लगा के आप मैथ्स अच्छा कर सकते हो। और मैथ्स आपको पता है क्वालिफाइंग इन नेचर है और रीजनिंग, तो बहुत ज़्यादा करने की जरूरत नहीं, किसी भी टीचर से आप ढंग से पढ़ लो, क्योंकि फ्यूचर में आप C G L C H S L भी दोगे।
तो थोड़ा सा ढंग से आप पढ़ सकते हो, क्योंकि टाइम भी जो है ना वो लगभग तीन महीने के आसपास है, तो आप आराम से कर सकते हो। तो इन टीचर से आप पढ़ लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट इनका वीडियोस पड़ा हुआ है यूट्यूब पे। इंग्लिश आप इन टीचर से कर सकते हो, Pooja ma'am, Rani ma'am, Jaideep sir, Tarun Grover करके एक टीचर है और संजीव ठाकुर भी एक टीचर है, इनसे आप यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हो। ये सारे के सारे टीचर आपको यूट्यूब पे फ्री में मिल जाएंगे और हर एक टॉपिक भी इन्होंने करा रखा है। जीके जीएस के लिए जो रेफरेंस वीडियो वो आप देख सकते हो, शुभम गुप्ता नाम के एक टीचर हैं, उनका आप रेफरेंस वीडियो देख लोगे तो आपको जो लूसेंट वाली बुक है वो अच्छे से समझ में आ जाएगी। और पी वाई क्यू कर लो, और जो मैंने टॉपिक्स यहाँ पे आपको बता रखे हैं ना कि ये टॉपिक्स आएंगे, इन टॉपिक्स को आप लूसेंट से और साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का बुक आता है ना उससे आप कर लो। आप किरण से कर सकते हो, पिनेकल से कर सकते हो, इन सारी बुक से आप प्रीवियस ईयर कर लो, दो सौ तीन सौ क्वेश्चन लगा लो बस। और साथ ही साथ जो स्टैटिक वाला पोर्शन है, जो करंट अफेयर वाला पोर्शन है, वो आप कुमार गौरव सर जो है ना उनसे पढ़ लेना। ये आप सर्च करोगे, इनसे पढ़ लोगे भाई, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन फंसते हैं। कुमार गौरव सर, ये स्टडी I Q वाले नहीं है, ये जोधपुर वाले हैं, आपको मिल जाएंगे, तो इनसे कर लेना। मेरा यार मतलब क्या बताऊं, मैं तीन चार घंटे की वीडियो देख के गया था आ, उसमें रेलवे के लेवल सिक्स में, और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मतलब मुझे मिल गए थे, तीन चार क्वेश्चन मिल गए थे करंट अफेयर के, मतलब चार घंटे की क्लास करने पे ही। तो इनसे आप पढ़ सकते हो। डेली बेसिस से मत पढ़ना, मंथली या फिर ईयरली वाला जो करंट अफेयर होता है या फिर सिक्स मंथ वाला होता है उससे आप कर सकते हो, या फिर वीकली भी कर सकते हो, ठीक है। कुमार गौरव सर याद कर लो। बाकी रीजनिंग के लिए पीयूष सर और पी वाई क्यू जितना हो सके उतना लगाओ। किसी भी टीचर से यार ढंग से आप रीजनिंग पढ़ लो, यूट्यूब पर बहुत सारे टीचर हैं, किसी से भी पढ़ लो। उसके बाद मैक्सिमम आप दो सौ तीन सौ क्वेश्चन पिनेकल से, किरण से आप लगा लो, ठीक है। और लेटेस्ट ईयर के क्वेश्चन तो जरूर लगाना। तो ये बात हो गई बुक्स की और टीचर्स की, इसका भी पी डी एफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। देखो जॉब प्रोफाइल की बात करोगे तो लेवल वन की जॉब होती है, लेकिन ये ग्रुप सी में आती है एमटीएस की। उसके बाद अगर बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे कि यार ज्वाइनिंग वगैरह कितने टाइम लगेंगे, तो लगभग आपको अप्रैल या मई के आसपास हो जाएगा। मेरा ज्वाइनिंग तो अभी तक नहीं आया भाई, लगभग दो हज़ार बीस के बाद से, तो कुछ एरर हो गया होगा, मैं गया भी नहीं क्योंकि यार एन टी पी सी में हो गया था तो मैं ज़्यादा सीरियस नहीं लिया, इस वजह से पता नहीं किस वजह से ज्वाइनिंग लेटर नहीं आया, फाइनल में तो नाम था ही <laughs> तो जो भी हो। उसके बाद फिर ये ज्वाइनिंग जो टाइम है लगभग आठ से दस महीने लगेंगे अभी से। उसके बाद मेडिकल में क्या क्या होता है, कंफ्यूज मत होना भाई, आई वगैरह का टेस्ट नहीं होता है, ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है और एक्सरे चेस्ट का होता है, कहीं कहीं पे, कहीं कहीं पे नहीं होता है, मतलब बहुत ही रेयर जगह एक्सरे होता है चेस्ट का। बाकी ब्लड प्रेशर वगैरह चेस्ट होता है, बस यही नॉर्मल सा कुछ टेस्ट होता है। नियरेस्ट आपको हॉस्पिटल में भेज देंगे गवर्नमेंट, और वहाँ टेस्ट करा के आप एक पर्ची ला के दिखा दोगे, बस इतना ही होता है। एग्जाम का टाइम आपको पता ही होगा लगभग तीन महीने है। और जो वर्क होता है, वर्क प्रोफाइल आपने यूट्यूब पे देखा ही होगा, बहुत ज़्यादा मतलब वैसा वर्क प्रोफाइल नहीं होता है यार जैसा लोग बताते हैं। प्यून व्यून की जॉब मतलब नहीं होती है, अगर जो उनके लिए होती है प्यून की जॉब जो कि बिल्कुल भी स्किल जिनके अंदर नहीं हो, कंप्यूटर चलाना नहीं आता है, कुछ नहीं आता है, एम एस ऑफिस वगैरह नहीं आता है, तो अगर आपको सब चीज़ें आती है, थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर लेते हो वहाँ पे, बता दो कि हाँ मुझे थोड़ी इंग्लिश आती है, मैंने प्रिपरेशन कर रखी है, मेरा ग्रेजुएशन है या फिर ऐसा, तो आपको एक डेस्क जॉब दे देंगे जहाँ पे आपको फाइल वगैरह मेंटेन करना होगा, इस तरह की जॉब होती है।
अब देखो एग्जाम जो पैटर्न है आपको पता है, math reasoning qualifying in nature है और ये नंबर ऑफ क्वेश्चन है और ये आपके मार्क यानी हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का है। और यूआर का जो कट ऑफ है वो छत्तीस मार्क लाने होंगे टोटल में से, ये टोटल है ना, इसमें से छत्तीस मार्क, ओबीसी के लिए तीस मार्क और अदर जो है एस सी एस टी बाकी उनके लिए चौबीस मार्क्स लाने होंगे। तो आप जो सेक्शन टू है आपका तभी चेक किया जाएगा। और जी के जी एस इंग्लिश में तो आपको मैक्सिमम स्कोर करना ही है और टाइम जो है फोर्टी फाइव मिनट इसके लिए भी मिलेगा और फोर्टी फाइव मिनट इसके लिए भी मिलेगा। एग्जैक्ट सिलेबस है S S C M T S का, उसको आपको नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपका एग्जैक्ट सिलेबस है, ये मैथमेटिक्स का है जो कि बहुत ब्रॉड है, इसमें आप कुछ टॉपिक्स अच्छे से तैयार कर लेना अकॉर्डिंग टू वेटेज, ठीक है। और बाकी रीजनिंग को भी अकॉर्डिंग टू वेटेज तैयार करना, जो भी आपको अच्छा, जो भी आपका टॉपिक अच्छा है उसको अच्छे से कर लेना और जो आपका टॉपिक अच्छा नहीं है उसको नॉर्मली पढ़ लेना, ठीक है। तो आपका कटअप जो है क्लियर हो जाएगा सेक्शनल वाला। और जीके जीएस और हिस्ट्री में ये इतना ही सा लिख रखा है, लेकिन मैंने आपको इलोबरेट करके बता दिया कि भाई कौन कौन से टॉपिक्स यहाँ पे आपको पढ़ने हैं। जीके जीएस भी मैंने पूरा का पूरा इलोबरेट कर रखा है, स्टैटिक वगैरह को अलग कर रखा है, polity, economics, geography India, geography world, ये सारा का सारा मैंने अलग कर रखा है, ठीक है। और हार्ड, मॉडरेट और ईजी शिफ्ट को भी मैंने कैटेगराइज कर रखा है। तो ये हो गया सिलेबस। सिलेबस भी आपको नोट कर लेना चाहिए क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि Ssc mts में नहीं आती हैं, तो उसको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं हवलदार वाली पोस्ट के लिए फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के बारे में। इसमें आपको ये चीज़ें करनी होगी, मेल का यहाँ पे मैंने लिख रखा है, फीमेल का मैंने यहाँ लिख रखा है, तो इसको आप पढ़ लेना। फोटो भी इसका निकाल सकते हो या फिर आपको पता ही होगा ऑलरेडी अगर आपने फॉर्म वगैरह फिल कर रखा है। बाकी इस ये जो टेलीग्राम चैनल है इसको आप सर्च करोगे Ssc रेलवे पीडीएफ तो आपको लगभग इतने सब्सक्राइबर मिल जाएंगे और सारा का सारा पीडीएफ भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो I think कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी और यही सारे सारा चीज़ आप फॉलो करोगे तो Ssc mts आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने सारे टॉपिक्स नोट कर रखे हैं और कमेंट बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, टेक करो। वीडियो को यार लाइक कर देना क्योंकि इतना सारा डाटा इकट्ठा करने में आपको पता है कितना ज़्यादा स्ट्रगल लगता है। चलो बाय बाय, टेक केयर।